Hello everyone, today's MCQ for chemistry is what is the number of valence electron in calcium? Calcium का एटॉमिक नंबर होता है ट्वेंटी, जेड से एटॉमिक नंबर को लिखते हैं। इसको कैलकुलेट आप दो तरीके से कर सकते हैं, एक तो बोहर मॉडल के अकॉर्डिंग और दूसरा आप इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन निकाल के, दोनों से मैं आपको बता देती हूँ। अकॉर्डिंग टू बोहर मॉडल उसने कहा है कि जो शेल्स होते हैं उनमें इलेक्ट्रॉन जो है वो किस तरह से रहते हैं। सबसे इनर मोस्ट अगर यहाँ पे हम बात कर रहे हैं कैल्शियम की तो दो इलेक्ट्रॉन यहाँ आ जाएंगे। इसके बाद इस शेल में जो दूसरा शेल है के एल, ठीक है, ये के शेल है, फिर एल एम इस तरह से होते हैं। दूसरे शेल में एट आ जाएंगे, सबसे अंदर वाले में टू आए, फिर एट, फिर उससे बाहर वाले में मतलब इसमें एट आ जाएंगे और दो जो बचे वो इससे बाहर वाले शेल में चले जाएंगे। यहाँ पे एट इसलिए आएंगे क्योंकि ये एटम खुद को कंफर्टेबल रखता है, दो इलेक्ट्रॉन को दूसरे शेल में भेज देता है। सबसे बाहर वाले शेल में जितना नंबर इलेक्ट्रॉन का होता है वही उसका वैलेंस इलेक्ट्रॉन का नंबर रहता है। यहाँ पे टू आ जाएगा। इसके बाद देखिए अगर हम इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन निकालते हैं तो उसमें किस तरह से लिखते हैं, one S, two S, three S, four S और ये हम लिखते हैं सेवन एस तक, ठीक है, सेवन एस तक हम ये लिखते हैं। इसके बाद वैसे ही सेकंड हमारा आ जाता है पी, तो टू से शुरू करते हैं, two P, three P, four P and वैसे ही सेवन पी तक। इसके बाद लिखते हैं हम थ्री डी, थ्री डी लिखते हैं, फोर डी, फाइव डी, इसके बाद सेवन डी तक ये भी ऐसे आ जाता है। और इसके बाद आता है last one is that is F, तो यहाँ पे फोर एफ और फाइव एफ लिखते हैं। तो इलेक्ट्रॉन जो है स्टूडेंट सबसे पहले यहाँ पे, ठीक है, ये वाला हम लिखते हैं दूसरे नंबर पे, ऐसे इसको शुरू करते हैं। देखिए ऐसे इस तरह से ये जाता है, ऐसे टू एस आएगा, एक सेकेंड, टू एस, फिर ये इस तरह से लिखेंगे इसको, जैसे ये आ रहा है वैसे ही इसको लिखेंगे। तो यहाँ पे हमारा क्या कॉन्फ़िगरेशन हो जाएगी, देखिए अगर सीक्वेंस में लिखूंगी तो ज़्यादा आपको समझ आएगा। देखिए सबसे पहले आ जाएगा वन एस, एस में दो इलेक्ट्रॉन आते हैं, ध्यान रखना। इसके बाद टू एस आ जाएगा, टू एस में भी दो आ जाएंगे, फिर देन टू पी आएगा, टू पी में पी में सिक्स आते हैं, याद रखना है आपने। इसके बाद पी के बाद टू पी के बाद देखो यहाँ पे थ्री एस आएगा, थ्री एस में फिर से दो आ गए, फिर थ्री पी आएगा, थ्री पी में फिर कितने आ जाएंगे, सिक्स आ जाएंगे। थ्री पी के बाद फोर एस आएगा, फोर एस, तो यहाँ तक ट्वेंटी हो गए। कैलकुलेट कीजिए, देखिए टू फोर यहाँ पे हो गए, फोर प्लस सिक्स टेन, ट्वेल्व और ये एटीन प्लस टू ट्वेंटी हो गए। तो आउटर मोस्ट देखिए आप कितने हैं यहाँ पे, आउटर मोस्ट यहाँ पे भी टू हैं, तो दोनों मेथड से आपका आंसर कितना आ रहा है, टू आ रहा है। ऑप्शन भी यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। मिलते हैं नेक्स्ट एमसीक्यू में। Bye bye, have a nice time, take care.